हेलो फ्रेंड, स्वागत थे आपका हमारी यूट्यूब चैनल पे आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास वन का इंगलिश का योनीट फाइब का स्टोरी सरकल हमने पोयम पढ़ी थी, इस वीडियो में हम स्टोरी पढ़ेंगे कौन सा सरकल Unify का One day Mohini was sitting with her grandmother एक दिन Mohini जो थी वो अपनी दादी के साथ बैठी ही थी Grandmother डिल वा a circle तो ग्रादमोदर जो थी उसकी दादी जो थी उन्होंने एक circle बनाया Can you draw a circle Mohini? तो दादी पूछ रही है कि Mohini क्या तुम एक circle बना सकती हो? Yes I can तो मोहिनी ने क्या कहा हाँ हमें कर सबती हूं सून मोहिनी ड्रिवा सर्कल जलदी मोहिनी ने गोला बनाया नाउ आज जब ड्रौ के बल तो दादी बोल रही है कि अब मैं एक गेज बनाऊँगी एक बॉल बनाऊँगी ग्रैनमदर जो थी दादी उन्होंने अपने गोले पे तीन लाइन बनाई फिर मोही ने भी अपने सरकल पे तीन लाइन बनाई वो सचमुच एक बॉल की तरह इगेन की तरह दिखने लगा तो आप दादी कह रही है कि चलो अब हम बैलोन बनाते हैं गुबारे बनाते हैं ग्रैनमदर एड़ेड जिग्जग लाइन टू दा सरकल तो गोले पे ग्रैनमदर ने एक टेनी मेली जिग्जग मतलब इसे टेनी मेली लाइन बना दी ओ, it really looks like a balloon तो वो सच मुझ एक बैलोन की तरह इक गुबारी की तरह दिखने लगा महनी clapped with joy महनी खुश होकर ताली बजाने लगी महनी drew many circles, big and small circles तो महनी ने बहुत सारे गोले बनाए कुछ छोटे कुछ बड़े, छोटे बड़े circles, red, blue, green and yellow circles, लाल, हरा, नीला और पीले circles she also added zigzag line to this और इन सब में उसने टेनी मेली लाइन पी बनाए and now there were many balloons और अब वहाँ बहुत सारे बैलोन थे can you draw something else with a circle? asked your grandmother तो brand mother ने पूछा कि महनी क्या तुम circle से कुछ और चीज़ भी बना सकती हो? yes say महनी, तो महनी ने क्या का हाँ she drew a wheel, a moon, a sun, a rabbit and her own face तो उसने क्या क्या बनाया? उसने बनाया एक wheel, एक चक्का बनाया और एक चांद बनाया, और एक खरगोश बनाया और खुद का चेहरा भी बनाया तो हमें इसमें से circle story से हमें कौन-कौन से ने शब्द, कौन-कौन से new words सीखने को मिले? पहला है ball, ball मतलब होता है गेंद आपने गेंद तो देखी ही होगी, है ना आप खिलते हैं, ऐसी होती है then blue, blue मतलब होता है नीला जैसे ये marker क्या है, नीला है, ये marker क्या है, नीला color है, blue क्या है, एक color है blue एक color है, ओके? then है, circle, circle मतलब क्या होता है? गोला, जैसे ये ball जो है, वो एक circle से बनाया पहले हमने circle किया, फिर उसमें दो line बना दी है, ना? तो अब lines, line मतलब क्या होता है? lines मतलब होता है, रेखा, जैसे ये मैंने line की की इसे कहेंगे हम रेखा, line, okay? then है moon, moon मतलब तो आप लोग जानती होंगे, चांद, आसमान पी जो लेता है, है ना? आपने बहुत बार देखा होगा, ठीक है? अब, let's read में देखिया आपके book में, उसमें समझाने के लिए आपको दिया गया है, I can draw a circle, तो circle से क्या हमें sentence दिया गया है, कि मैं एक circle, मैं एक गोला बना सकती हूँ, या सकता हूँ, then the moon is round, तो क्या बता रहे हैं कि, moon, चांद जो है, वो गोल होता है, है ना? वो गोता रहे हैं, ठीक है? तो चलिए दोस्तों, अब इसके कुछ question answers भी कर लेते हैं, question number one, what did grandmother and moonie draw first? तो सबसे पहले दादी ने और moonie ने, दोनोंने सबसे पहले क्या बनाया? क्या बनाया? circle, सबसे पहले उन्होंने circle बनाया, तब ही तो उसमें तीन लाइन कीचा, तो वो बन गया, फिर zigzag लाइन कीच दी, तो फिर वो balloon बन गया है ना? तो फिर सबसे पहले उन्होंने circle बनाया, then है, question number two, what were the colors of the balloons that moonie drew? तो जो balloons बनाया थे moonie ने, उनके color क्या थे? उनके color क्या थे? answer, red, blue, green और yellow, है ना? लाल, नीला, हरा, और पीला था, है ना? वैकिन आप बोलोगे, कि उसमें तो बताया था कि उसमें एक लाल, हरा, नीला, पीला, गोला बनाया था, तो फिर लाश में आप देखे, वहाँ पे बताया भी तो गया है ना? उसमें बताया है कि ऐसे इगोला बनाया फिर उसके बाद जिगजग लाइन खेची तो अब मैंने आप जिगजग लाइन खेच दिया तो फिर क्या बन गया ये ये तो बैलोंड बन गया ना तो इसलिए उसने लाल, नीला, हरा और बीला बैलोंड बनाया थे फिर आप मेरे साथ बोलिएगा मैं बोलोंगी पहले एराउंड बोलिए एराउंड फिर बोलिए पाउंड बोलिए पाउंड बोलिए पाउंड एराउंड बतला चारो ओर A-R-O-U-N-D, then F-O-U-N-D, pound, pound मतला मिलना, then bound, B-O-U-N-D, bound, then G-R-O-U-N-D, ground, then B-R-O-W-N, brown, then S-O-U-N-D, sound, then D-O-W-N, down. फिर आप पढ़िये C-I-R-C-L-E क्या होगा? सरकार, then L-I-N-E क्या होगा? लाइन, then O-B-A-L क्या होगा? ओवल, then S-Q-U-A-R-E क्या होगा? स्कोयर, क्या होगा? स्कोयर, then T-R-I-A-N-G-L-E क्या होगा? ट्राइएंगल, क्या? ट्राइएंगल, then Z-I-G-Z-A-G क्या होगा? जिग-जैग, है ना? तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर भी जरूर करें. थैंक यू.